तीस साल की उम्र के बाद त्वचा का रूखा होना और झुर्रियाँ दिखाई देना एक आम समस्या है। कभी कभी तनाव, भरपूर नींद न लेना, चेहरे पर केमिकल के अधिक प्रयोग और प्रदूषण के कारण भी झुर्रियाँ पड़ जाती है। जिनकी स्किन ड्राई होती है, उनकी स्किन पर झुर्रियाँ अधिक पड़ती है। वहीं जिनकी ऑयली स्किन होती है, उनकी स्किन भी 40 वर्ष या उससे अधिक होने पर ड्राई और बेजान सी दिखने लगती है। इसलिए यह ज़रूरी है कि आप 30 की उम्र से ही अपनी स्किन केयर पर ध्यान देना शुरू कर दें, ताकि बढ़ती उम्र के साथ त्वचा का रूखा होना और झुर्रियों से बचा जा सके। तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसी टिप्स जो स्किन को उम्र से पहले बूढ़ा होने से रोके। टिप नंबर वन, खुद को रखें हाइड्रेट। बॉडी को हाइड्रेट रखने से एजिंग प्रॉब्लम दूर होती है, इसलिए दिन में कम से कम आठ से दस गिलास पानी पिए। नंबर टू, नारियल तेल का इस्तेमाल करें। नारियल तेल हमारी त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। नारियल तेल में मौजूद विटामिन ई त्वचा को नई जान देता है और इससे स्किन ब्राइट और टाइट भी होती है। इसलिए हफ़्ते में दो तीन बार नहाने से एक घंटा पहले नारियल तेल से मालिश करें। नंबर तीन, मीठी चीज़ें कम खाएँ। खाने पीने का ध्यान तो हर उम्र में रखना चाहिए। तीस के बाद तो अपनी स्किन का ख्याल रखने के लिए सही डाइट लेना ज़रूरी है। स्किन के लिए विटामिन ई और विटामिन सी दोनों ज़रूरी है। इसलिए मौसमी फलों के अलावा भी संतरा, मौसमी और भोजन में नींबू का प्रयोग बढ़ाएँ। मीठा खाना कम करें। नंबर चार, फेशियल एक्सरसाइज। फेस की कसरत करने से भी बढ़ती उम्र को रोका जा सकता है। इसके लिए आप कुछ फेशियल एक्सरसाइज कर सकते हैं, जिन्हें नियमित रूप से करने से चेहरे पर निखार आता है। नंबर पाँच, बादाम। आयुर्वेद के अनुसार शरीर में वात दोष बढ़ने से झुर्रियाँ पड़ती है। यदि आप अपने वात दोष को संतुलित कर ले तो आपकी skin light, tight and bright दिखती है। रात को सोने से पहले चेहरे पर बादाम तेल लगाएँ। चेहरे पर बादाम तेल लगाकर सोना स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तेल लगाने से स्किन रिपेयरिंग मोड में आ जाती है। बादाम में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो स्किन की नमी को बरकरार रखता है और स्किन में ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ाता है। नारियल तेल भी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बादाम तेल की तुलना में कम। तो ये थी कुछ टिप्स जो आपको बढ़ती उम्र के साथ भी यंग दिखने में हेल्पफुल रहे। तो आई होप आपको वीडियो ज़रूर से यूज़फुल रहेगी। If you like our video so please like, share and subscribe to our channel.